हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में Chandani plant की केयर कैसे करें। अगर आपके पास चांदनी का प्लांट है तो उसकी केयर कैसे करनी है, कितने बड़े गमले में लगाना है, किस तरह उसको फर्टिलाइज़र देना है, कैसे पानी देना है, कितनी धूप में रखना है, कितने बड़े गमले में लगाना है और कितने प्राइस में ये नर्सरी पर मिलता है और कितने टाइप के चांदनी के प्लांट होते हैं। चांदनी के बारे में सभी इन्फॉर्मेशन आपसे इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी। तो मेरे पास जितने भी चांदनी के प्लांट हैं वो भी शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं चांदनी की केयर कैसे करते हैं और ये कितने प्राइस में मिलता है नर्सरी पर। तो देखिए, ये है चांदनी का प्लांट और मैं आज आपसे चांदनी के प्लांट के बारे में बात करूंगी। और देखिए, सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ मिनी चांदनी का प्लांट। और मिनी चांदनी और सिंगल चांदनी एक जैसे ही होती हैं। मिनी चांदनी जो होता है उसका प्लांट छोटा ही रहता है हाइट में और उसके फूल भी छोटे छोटे होते हैं और पत्ते भी छोटे छोटे होते हैं। और जो सिंगल चांदनी होता है उसके पत्ते भी थोड़े बड़े साइज़ में होते हैं, फूल भी बड़े साइज़ में होते हैं, मगर फूल एक जैसे होते हैं दोनों के साइज़ में थोड़ा सा छोटे बड़े होते हैं। और जो डबल चांदनी होता है उसके फूल जो है डबल ट्रिपल या फोर्थ लेयर में होते हैं। और इस तरीके से ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत सा नर्सरी पर आपको पॉली बैग में लगा हुआ मिलेगा। इस तरह का प्लांट आपको नर्सरी पर मिलेगा, चाहे सिंगल चांदनी हो, डबल चांदनी हो, चाहे जो मिनी चांदनी हो, वो पॉली बैग में लगे हुए ही प्लांट नर्सरी पर मिलते हैं। कभी कभी गमले में भी लगा हुआ मिल जाता है और इनका प्राइस ज़्यादा नहीं होता है। ये देखिए, मिनी चांदनी के फूल बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं। और देखिए, इस तरीके से आपको छः इंच के गमले में जो पॉली बैग रहते हैं या चार इंच के पॉली बैग में लगा हुआ ये मिल जाता है। और इसका जो प्राइस की बात करूँ तो ये आपको मिल जाएगा पचास साठ रुपये का। कोई भी चाहे आप प्लांट ले लो, सिंगल चांदनी चाहे डबल चांदनी चाहे जो मिनी चांदनी, इस तरीके के इनके प्राइस होते हैं। तो नर्सरी से लाएँ आप तो किस तरह के गमले में लगाना चाहिए। तो देखिए, मैंने अपना जो प्लांट है मिट्टी के गमले में लगाया हुआ और ये गमला जो है साइज़ में काफ़ी बड़ा है, बारह इंच का गमला है ये। और देखिए, मैंने इसमें मिनी चांदनी का प्लांट लगाया हुआ और मेरे जो सिंगल चांदनी और डबल चांदनी के प्लांट हैं वो ज़मीन में लगे हुए हैं दोनों। तो वो बहुत ही कम केयर में अच्छी से फ्लावरिंग करते हैं हर साल। और इनके लिए मिट्टी की बात करूँ तो मिट्टी इनके लिए वेल ड्रेन ही बनानी चाहिए, जिसमें गार्डन सॉइल, रेत, खाद और थोड़ा सा फंगिसाइड पाउडर डालिए तो अच्छे से ये फूल देते हैं। और इनको पूरी धूप में रखना है। इनको जो है आप तीन चार घंटे की या चार पाँच घंटे की धूप में रख सकते हैं अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो देखिए, जैसे मेरे प्लांट में पीले पत्ते होके झड़ रहे हैं, तो पीले पत्ते होने का कारण दो तीन कारण होते हैं, चार कारण। जैसे कभी हमने ज़्यादा पानी दे दिया, कभी जैसे धूप पड़ रही है और हमने इसको पानी नहीं दिया, इसकी मिट्टी सूख गई, तो भी इस तरीके से जो है पत्ते पीले होके गिरने लगते हैं। या कभी कभी हम जो है ओवर फर्टिलाइज़र कर देते हैं, इससे ज़रूरत से ज़्यादा इसको फर्टिलाइज़र दे देते हैं तो भी पत्ते झड़ते हैं। और विंटर सीजन में इस तरीके से पत्ते झड़ते हैं।
तो यही तीन चार कारण होते हैं इनके पत्ते झड़ने के, जहाँ जो कभी कभी जो प्लांट रूट बाउंड भी हो जाता है, इसकी पूरे गमले में जड़े जड़े फैल जाती हैं तो भी इसके जो पत्ते झड़ते हैं। और उस तरीके से आप अपने गमले की गुड़ाई भी करते रहिए, फिर जो है रूट बाउंड इतना जल्दी नहीं होता है। गुड़ाई करने से ये दो तीन फ़ायदे होते हैं कि एक तो हमारे गमले की जो मिट्टी है वो सॉफ्ट रहती है, साथ में जो एक्स्ट्रा रूट ऊपर तक आ जाती हैं वो भी कट जाती हैं। तो इस तरीके से गुड़ाई करना भी बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद मैं बात करूँ फर्टिलाइज़र की तो इसको आप कब कब फर्टिलाइज़र दे सकते हैं अच्छी फ्लावरिंग के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए, और कौन सा फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो देखिए ये है कौडंग कंपोस्ट से अच्छा कोई फर्टिलाइज़र नहीं होता है और इसको आप महीने में एक दो मुट्ठी इसके गमले में डाल सकते हैं अच्छी फ्लावरिंग के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए। और अब अगर आप चाहो तो इस तरीके से बारह इंच के गमले में आठ दस दाने डीएपी के भी डाल सकते हैं। और अगर आपका गमला जो है थोड़ा सा और बड़ा है तो थोड़े से दाने और बढ़ा लीजिए, दस बारह दाने कर लीजिए। और इस तरीके से आपने जहाँ आप एक एक साथ भी दे सकते हैं या बारी बारी भी दे सकते हैं। जैसे एक हफ्ते में आपने डीएपी के पाँच छः दाने डाल दिए और दूसरे हफ्ते आप दो, एक दो मुट्ठी जो है काउडंग कंपोस्ट डाल दिया। तो महीने में आप इसको कोई भी एक फर्टिलाइज़र दीजिए अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छी फ्लावरिंग के लिए। तो देखिए इस तरीके से मैं काउडंग कंपोस्ट, और काउडंग कंपोस्ट जो है काफ़ी पुराना होना चाहिए, ताज़ा नहीं होना चाहिए। मैं जो डाल रही हूँ ये चार पाँच साल पुराना है मेरे पास। तो इस तरीके से पहले गुड़ाई कर लेनी है, फिर फर्टिलाइज़र डालना है और फिर से गुड़ाई करनी है, अच्छे से मिट्टी में मिल जाए जो फर्टिलाइज़र हमने दिया है। और कोशिश करनी है कि फर्टिलाइज़र आपने शाम के टाइम देना है, जहाँ सुबह सुबह देना है, धूप में नहीं देना है। शाम के टाइम वैसे सबसे बेस्ट टाइम होता है फर्टिलाइज़र देने का। उसके बाद जो है ठंडा मौसम रहता है रात को, और फर्टिलाइज़र देने के बाद आपने क्या करना है, प्लांट को पानी देना है। तो फर्टिलाइज़र देने के बाद देखिए इस तरीके से आप जो है इसको पानी दे सकते हैं। मैंने देखिए एक लीटर का मग भर के मैं लाई हूँ और ये सब इसको मैं दे रही हूँ। इसके गमले की जो मिट्टी है वो थोड़ी थोड़ी ऑलरेडी ही मॉइस्ट थी, मगर मैंने अभी इसको फर्टिलाइज़र दिया तो पानी देना ज़रूरी होता है। फर्टिलाइज़र देने के बाद पानी प्लांट को देना चाहिए और इसको रख देना है। फिर आपने ऐसी जगह जहाँ इसको तीन चार घंटे की धूप इसके लिए ज़रूरी होती है, पाँच घंटे तक की धूप में आप इसको रख सकते हैं। और पानी की बात करूँ तो इसको आप इतना पानी देना है कि इसके गमले की जो मिट्टी है कीचड़ की तरह गीली भी नहीं रहनी चाहिए और जो इसकी मिट्टी जो है सूखी भी नहीं होनी चाहिए। इतना देना है इसको पानी कि इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बना रहना चाहिए, ना ही ड्राई होनी चाहिए, ना ही बहुत ओवर वाटर इसने इसको आपने करना है। अगर आपके एरिया में डेली धूप पड़ती है तो इसकी मिट्टी सूख जाएगी, फिर आप इसको डेली पानी दे सकते हैं। कम धूप है तो इसको आप एक दिन छोड़ के एक दिन पानी दे सकते हैं। पानी तब ही देना है जब इसके गमले की मिट्टी आपको थोड़ी सी ड्राई दिखे, हल्का सा मॉइस्चर मिट्टी में बना के रखना है। अच्छी फ्लावरिंग के लिए आप देखिए Chandani plant पे जो seaweed और एप्सम सॉल्ट होते हैं दोनों को पानी में में मिला के अच्छे से घोल के इन पर स्प्रे भी कर सकते हैं, फोलियर स्प्रे कर सकते हैं आप, और फिर भी इसमें जो है अच्छी फ्लावरिंग होती है। एप्सम सॉल्ट और जो seaweed होता है एप्सम साल्ट तो दानेदार फॉर्म में ही मिलता है। जो seaweed होता है वो ग्रेनुल फॉर्म में या दानेदार फॉर्म में या लिक्विड दोनों फॉर्म में मिलता है। तो गोल पानी में भी घोल के आप दे सकते हैं या इनकी मिट्टी में भी मिला सकते हैं, फिर भी इनमें जो है अच्छी फ्लावरिंग होती है। तो पेस्ट अटैक इसमें बहुत ही कम होती हैं चांदनी के प्लांट। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।